Hello everyone, welcome to love kitchen. आज हम हरे मटर से एक ऐसा नाश्ता बनाने वाले हैं जो बहुत झटपट बन के तैयार होते हैं, बहुत कम चीज़ों से। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। एक इंच अदरक ले लिया है, आठ से दस लहसुन की कलियाँ, स्वाद अनुसार हरा मिर्चा लिया है और खूब सारा ले लिया है धनिया के पत्ते। यहाँ पे एक कप ले लिया है हरे वाले मटर, एक चम्मच जीरा। बस अब ढक्कन बंद करेंगे और थोड़ा सा पानी डाल के हमने पेस्ट बना लिया है। तो पेस्ट को साइड में हमने रख लिया है, ले लिया है एक बड़े कप के मैदा, स्वाद अनुसार ले लिया है नमक। डाल दे रही हूँ इसमें अजवाइन, मैंने दो पिंच जितना डाल दिया है। डाल दे रही हूँ Kashmiri red chilli powder half चम्मच। अब इस मैदे के अंदर हम डालेंगे उबले हुए आलू। तो यहाँ पे तीन मीडियम साइज के आलू जो हमने बॉईल कर लिया है और आलू को इसके साथ मिक्स्ड करेंगे। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे मैदा डाला है, यहाँ पे गेहूँ के आटा भी आप ले सकते हो। तो ये देखिए, सबसे पहले तो आलू के साथ हमने थोड़ा सा मसल लिया है, फिर जो हमने हरे मटर का जो पेस्ट बना लिया था वो भी डाल देंगे और पहले तो मिक्स्ड कर लेंगे अच्छे से। मिक्स्ड किया है तो अभी बहुत नरम है, इसमें एक कप जितना और मैदा हमने डाल दिया है और अच्छे से गूँथ लेंगे और इसमें पानी बिल्कुल भी डालने की ज़रूरत नहीं है। तो देखिए एक सॉफ्ट डो तैयार हो चुके हैं। तो हमें इस तरीके से थोड़े से सॉफ्ट डो ही रखना है। हाथ में थोड़ा सा हम रिफाइंड ऑयल लगा लेंगे जिसमें हाथ में बिल्कुल भी चिपचिपे नहीं होंगे। अब इस तरीके से छोटे-छोटे बॉल्स जितना हम बना लेंगे। तो ये देखिए नॉर्मली छोटे-छोटे साइज में इस तरीके से हम सारे गोलाई में बना लेंगे पहले। अब सारे गोलाई इस तरीके से कर लेंगे। अब देखिए इस तरीके से हम हल्का सा चपटा करेंगे टिकिया के शेप में और बीच में से एक होल कर देंगे। नॉर्मली जो medu vada होता है, medu vada के जैसे ही हम शेप देंगे, या आप चाहे तो टिकिया के शेप में भी बना सकते हो। तो आज जो हम बना रहे हैं नाश्ता इस तरीके से medu vada के शेप में बना रहे हैं। तो इस तरीके से सारे बीचों बीच एक होल कर देंगे और तेल को पहले से ही हमने गर्म करने के लिए बिठा दिया था रिफाइंड ऑयल और तेल में डाल दिया है। अब देखिए एक साइड फ्राई हो चुके हैं, मीडियम टू स्लो फ्लेम में रखते हुए पलट देंगे और अलट पलटते हुए दोनों तरफ ही क्रिस्पी करके फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से क्रिस्पी फ्राई हो चुके हैं, हम निकालेंगे। तो देख सकते हो आप दोबारा दूसरे बैच भी हमने डाल दिया है। इसी तरीके से दूसरे बैच भी एक साइड फ्राई हो चुके हैं, पलट लेंगे।
तो इसी तरीके से बहुत ही कम चीज़ों से झटपट बन जाते हैं। शाम के टाइम चाय के साथ खाना हो तो आप इसे snacks के रूप में खा सकते हो, सुबह ब्रेकफास्ट में भी खा सकते हो। इसके साथ जो भी आपका फेवरेट चटनी है, हरे मिर्चे से और सर्व कर लीजिए तो बहुत ही टेस्टी लगते हैं। इसके साथ आप टमाटो केचप ले सकते हो। मैंने नॉर्मली ग्रीन चटनी ले लिया है, धनिया पत्ती वाली। ना matar ki kachori जैसा, ना ही ये पूरी जैसा, दोनों मिक्स्ड टेस्ट इसमें आते हैं तो बहुत अच्छे लगते हैं। मैं आपको एक तोड़ के भी दिखाती हूँ कि अंदर से भी कितने ज़्यादा पके हैं और अभी जो खुशबू आ रहा है वो बहुत शानदार लग रहा है। तो फ्रेंड्स, आज का नाश्ता की रेसिपी आपको कैसा लगा है मुझे बताइएगा कमेंट करके। Love kitchen के रोज़ाना रेसिपीज़ देखने के लिए अभी तुरंत कर लीजिए Love kitchen चैनल को सब्सक्राइब। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली रेसिपी में। Tata, bye bye, take care.